हुआ है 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 मैं राज कुमर से वास्तो आपका आपके इस कामर्स स्टडी चैनल और सागत करता हूं कि पिशली वीडियो में कि आपने जर्नल प्रविस्टि को करने के लिए है गॉल्डेन रूल्स को देखा खापों को देखा और जर्नल प्रविस्टि करने के कुछ सामान ने और मूर्भूत नियमों को अपने देखा आज से आपको हम जर्नल इंट्री कैसे करना है उसको सिखाएंगे स्टार्टिंग में जर्नल सिखाने के लिए हमने आपसे सिर्फ दो खातों पे काम करने के लिए कुछ पॉइंट्स लिए हैं कुछ व्योहार लिए हैं जिनने आप लेंदेन भी कहते हैं इसमें मुख्य रूप से दो ही खाते प्रभवित होंगे आपको तीन खाते बताए गए हैं जिनमें पहला वैक्तिकत खाता दूसरा वास्तविक खाता और तीसरा नाम मात्र खाते के रूप में बताए गया है देखते हैं कि जर्नल प्रविस्टियां कैसे करते हैं और उसके कुछ छोड़े छोड़े नियमों को यहां पर हम करते हुए देखेंगे जर्नल इंट्री का हमने आपसे प्रारूप शेयर किया है बताया था यह पांच भागों में होता है पर्थम भाग को डेट दूसरे को दूसरे कालम को पर्डिकुलर, तीसरे को लेजर फोलियो, अमाउंट चौथा और पाच्वे को अमाउंट क्रेडिट, चौथे को अमाउंट डेविट, कहा जाता है, किस कालम में किस तरह की इंट्रीज की जाती है, इसके बारे में भी हमने पिछली वीडियो में आ आज आप देखेंगे कि हम एक समाने से कुश्चन को जर्णल प्रविष्ठी की माध्यम से कैसे स्वाल्व करते हैं उसके पहले आप से हम थोड़ा सा चर्चा करना चाहेंगे कि जर्णल क्या है वास्तों में जर्णल फ्रेंच भासा के जोर सब्दिशे बना हुआ है जोर जिसका आशे होता है डे बुक या डायरी आप कह सकते हैं मीज जिसमें रोज होने वाले लेन देनों को प्रविष्ठी के रूप में लिख लिया जाता है दैनिक डायरी इसका निर्माण कभी कभी तो डायरेक्ट लेन देन होने पर डायरेक्ट इसका निर्माण कर लिया जाता है कभी कभी बहुसी संस्थों में ऐसा होता है कि एक रद्दी बुक होती है रफ बुक होती है और उस रफ बुक से यहां पर इंट्री की जाती है इसकी थेरी की चर्चा हम आपसे दूसरी वीडियो में करेंगे अभी आप सिर्फ यह जाने कि अब फ्रेंच भासा के जोर शब्द से बना हुआ है जिसका अर्थ होता है डे बुक्या डैरी जिससे आप परचिद हैं कि डैरी के मतलब डैरी की व्योहार जिसमें लिखे जा रहे हो आगे देखते हैं कि हम इस कुश्चन को कैसे स्वार्व करेंगे सबसे पहले तो हमें उपर लिखना होता है जर्नल इंट्रीज इन दे बुक्स आप यहाँ पर प्रोप्राइटर का नाम होगा जिसकी पुस्तकों में आप जर्नल प्रविस्टी करने जा रहे हैं कुश्चन में आप देखेंगे संजय ने 50,000 नकद 20,000 रुपए के फरनीचर तथा 10,000 रुपए के माल से व्यापार आरंब किया में संजय ने प्रोड़म किया है इसका मतलब इस बिजनिस का प्रोप्राइटर या ओनर कौन है संजय तो यहाँ पर आप लिखेंगे जर्नल इंट्रीज इन दे बुक्स आफ संजय ठीक है इसको लिखने के बाद आपके दिमाग में एक बात हमेशा रहनी चाहिए कि आप संजय के एकाउंटेंट हैं संजे जो व्योसाय चला रहे हैं आप उस व्योसाय के अकाउंटेंट हैं व्योसाय की सभी क्रियाओं को आपके दोरा संपाधित किया जाना है संपाइधित के जाने के मतलब यह नहीं है कि एकाउंटेंट होने के नाते आपको माल बेचना है बल्कि जो भी लेखांकर व्योहार किये गये हैं, माल खरीदा गया है, माल बेचा गया है, माल वापस आया है, माल वापस किया गया है या जो भी व्योहार किये गए हैं, उनका हिसाब किताब लेखा प्रविस्टियों में रखना है तो इसका मतलब आप अकॉंटेंट है, और आप अकॉंटेंट होने के नाते इस व्योहार को लेखा पुस्टों में लिखने जा रहे हैं यह वात आपके दिमाग में हमेशा बनी होनी चाहिए यहाँ पर संजय ने अगर विवसाय में 50,000 नकग कैश के रूप में 20,000 रुपए का फरनीचर दिया है और 10,000 रुपए का माल विवसाय में लगाया है तो आप यह मानेंगे कि आप विवसाय हैं और यह सारी वस्तुएं आपके पास आ रही हैं या विवसाय में आ रही हैं तो ऐसी इसकी में देखें कि इस विवहार में कुल कितने खाते प्रभावित हो रहे हैं इसको देखने के लिए सबसे पहले तो आप देखें 50,000 रुपया कैश आ रहा है तो आपके पास जो एक खाता प्रभावित हो रहा है वह को रहा है कैश ऐकाउंट्स को दूसरा 20,000 रुपय . फर्णीचर आ रहा है तो यहां पर प्रभावित होने वाला अगला खाता है वो है furniture account next 10,000 रुपए का माल आ रहा है तो यह stock जो विवसाय का मालिक देता है इसको भी हम purchase के रूप में मानते हैं होता तो यह stock है लेकिन यह stock उसके पास कैसे आया होगा purchase करके आया होगा इसलिए इसको हम purchase भी बोलते हैं purchase account next विवसाय के मालिक ने जो नकत धंदास दी furniture दिया और माल दिया चुंकि विवसाय में मैंने पहले से बताया है कि विवसाय के मालिक का नाम कहीं पर नहीं लिखा जाएगा उसके द्वारा जो धनराशी या जो संपतियां विवसाय में दी जा रही है उसे आको हम पूजी बोल विवसाय के मालिक विवसाय में लगा रहा है तो इसका मतलब क्या है मालिक की जगह पर कौन से खाटा प्रभावित होगा वह हो जाएगा अग्यासा रियल अकॉंड होता है एक हैं हम की कर सकते हैं यह के साथ एल नहीं अन्फों करें ब्यूं सब्सक्राने सब्सक्राइं लेकिन यहां पेख पिटल है इस टॉक को भी हम चूँ सकते हैं मसूस कर सकते हैं अब होता है कि हमने बताया था कैप्टेल इंडिकेट कर रहा है विवसाय के मालिक को जो कि एक नेचुरल पर्सनल अगाउंट है तो यहां पर भी है हमारा क्या बजाएगाउंट पर्सनल अगाउंट ये खाते हो गए अब हमें इन में इनके रूल्स को लगा देना है हमने आपको 3 golden rules के वारे में आपको इन वीडियो दी गही है उसमिने हमने बताया है कि व्यक्तिकर खाते में जो नियम लगता है पाने वाले को रिडित देने वाले को धनी करते हैं वास्तविक खाते में नियम लगता है व्यवसाय में आने वाली वस्तों को रिड़ी और व्यवसाय से बाहर जाने वाली वस्तों को धनी करते हैं ठीक है और आवास्तविक खाते नाम मात्र खाते के बारे में आप शेब बताया गया था कि व्यवाँ हानी को रिड़ी आयवाल और परस्णल अकाउंट रूल पर लगा देते हैं तो चुकि आप चीजे आएंगी तो रियल अकाउंट बोलता है व्योसाय में आने वाले को डैबिक और व्योसाय से बाहर जाने वाले को करिड़् करते हैं तो यहाँ पर आप देखें तो आपके पास कैश भी आ रही है furniture भी आ रहा है और stock भी आ रहा है means यह तीनों चीजें व्यवसाय में आपके पास आ रही है और सूत्र कहता है कि व्यवसाय में आने वाले को debit करते हैं इसलिए आपका यह cash भी debit हो जाएगा cash account, furniture account भी debit हो जाएगा stock account भी debit हो जाएगा रही बात capital capital हमारा है personal account और personal account का formula होता है पाने वाले को ready और देने वाले को धनी करते हैं तो यहाँ पर देने वाले हैं संजय संजय क्या है? देने वाले हैं तो इसलिए यहाँ पर और संजय की जगाँ पर capital सब्द का प्रयोग किया गया है ठीक है? तो चुंकि संजर देने वाले हैं और रूल के हिसाब से पाने वाले पुरेडियों और देने वाले उधनी करते हैं संजर देने वाले हैं इसलिए संजर क्या हो जाएंगे क्रेडिट हो जाएंगे इसलिए संजे की जगा पर जो शब्द प्रियोग किया गया है वो भी क्राणिट हो जाएगा ठीक है तो ये हमारे विशलेशन हो गए कि जो भी लेंदेल हुआ इसका हमने विशलेशन कर लिया विशलेशन करने के वाद हमें इस जरजरल पे पहुंच गए कि कौन सा खाता से सटा कर लिखते हैं यहां पर थोड़ी सी चूख हुई है यहां पर आप मेंशन कर लेंगे सन है 2020 और यह जनुवरी स्टार्ट हो रहे हैं सारे जनुवरी एक दो तीन चार पांचे साथा नौदर इस तरह इसको माल लेते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम आप से बताये देख लेकना होगा यहां हमारा है 220 और मंत है जनुवरी और डेट है वन जनुवरी वन को आपके पास देखे तीन खाते हो रहे हैं और स्टाउक भी धिक हो रहा है तो यहां पर हम इंट्री करेंगे कैश अकाउंट डावी डेट वाली लाई से सडा लिखेंगे एड़ेप्य से अ तो यहां पर हम करेंगे मैंने दैविट बताया था लेजर खॉलिए से सड़ के लिखेंगे दूसरी अकाउंट है यहां पर लिखेंगे हम पर नीचर अकाउंट घर फिर अगला खांट है स्टॉक को मानते हिसक्या फॉर्चेज करके आया होगा इसलिए यहां पर हम करेंगे वारे चेज़ेज अकाउंट डेवीट यह तीनों हमारे डेवीट हो गए ठीक है और साथ ही साथ एक खाता है एक कैपिटल जो की क्रेडिट होना है हमने बता था क्रेडिट वाई लाइन को डेट वाली लाइन से एक संटेमेटर की जगा छोड़क कर लिखना शुरू करते हैं और शुरुवात करते हैं तू से यहां पे लिखेंगे हम टू कैपिटल और अकाउंट को इस तरह से आपका यह पहला हो जाएगा और इस तरह के अमाउंट को देख लेते कितने कितने हैं तो आप देखें 50,000 रुपया कैश है तो यह डेविट वाली लाइन है य और यह अमांट का कॉलम है तो डेविट वाइला है कि सारे लिखेंगे तो यहां पर कैस वार्द है इसलिए यहां पर 50,000 लिखा जाएगा कैश पर फरनीचर भी हमारा डेविट है कितना 20,000 से तो फरनीचर के सामने 20,000 लिखेंगे डेविट वाई लाइन में और इस टॉक हमारा है 10,000 का और इसे भी हम डेविट वाई लाइन में लिखेंगे और कैपिटल अब इन सब को जोड़ लो कि व्योसाय में लगाया है 50,000 नकर 20,000 रूपए का फरनीचर और 10,000 की कम आल उसने विवसायट के मालिक ने दिया है तो विवसाय के मालिक ने टोटल 50,000 वी 70,000 रूपीज कैपिटल के रूप में बिजनस में इन्वेस्ट किया है ठीक है मीश विवसाय का मालिक इस इंट्री को देने के पीछे मारा उद्देश यह था आपको जानना कि विवसाय का मालिक चाहा कैस लगाए या कोई संपत्ति दे दे जिसे फरनीचर मशीनरी लैंड विल्डिंग मोटर वहिकल्स तो अगर कोई फिक्स एसट देता है तो उसकी वी वैलू को हम कैपिटल में कलकुलेट करते हैं औ सकफ़े में किसी रुप में लगा जा सकता है और इसे स्टॉक के रूप में लगा जा सकता है अगली वाथ यह क्या है हमें इसके लिए नरे खना होगा नारेशन के लिए इसको बीइंग से स्टार्ट करते हैं देखिए आज के समय में जो इस्तित है कोई लोग बीइंग लगाते हैं कोई फार लगाते हैं लेकिन एक चीज़ और है लेकिन और वार दोनों की आनिवायता समाप्त कर दीगी है तो आप इसे बीन लगाए भी लिखते हैं तो आपका गलत नहीं होगा लेकिन थोड़ा सा ग्रेमडी के लिए अच्छा करने के लिए आप हम तो यह राय देंगे कि आप बीइंग सब्दे का इस्तेमाल जरूद करें तो यहां पर लिखेंगे बीजिनेस जो काम हुआ है वह यहां लिखना है अज प्रस्टी पीचर रूपीज ट्वंटी थाउजंड आएंड स्टॉक रूपीज टैन थाउजंड इस तरह से और उसके बाद एक पर्टिकुलर वाले पॉर्सन के ही बीच में एक लाइन खिसते हैं जिसको शेप्रेशन लाइन बोलते हैं यह दो जनरल इंट्री को डिवाइड करता है अलग अलग करता है नेक्स्ट तो इस तरह से हमारा फर्स्ट रांजेक्शन की जैनल इंट्री हो चुकी है सेकेंड आपका है पांच हजार रुपए का माल रोइट से लकत खरीदा इसकी डेट है जैनुवरी टू तब यहां पर हम देखिए जैनुवरी टू सीधा मेंशन कर आप देखें पांच हजार रुपए का माल रोहित से नकद खरीदा यहां पर देखिए एक बहुत ही गूड़ बात है यहां पर रोहित से नकद खरीदा नकद शब्द लगा हुआ है तो आप याद रखें हम जब भी नकद वेवार करते हैं नकद वेवार का मतलब क्या है नकद माल खरीद रहे हो या नकद माल हम रेच रहे हो दोनों ही इस्थितियों में जिससे माल खरीदते हैं या जिससे माल बेचते हैं उसके नाम को याद रखने की कोई अवशकता नहीं होती क्योंकि हम उस वस्तु के बदले सीदे-सीदे कैस ले ले रहे हैं हैं तो जहां पर नकद शब्द आ जाएगा तो वहां पे हमें other party के नाम से कोई मतलब नहीं रहेगा तो इसके कारण आप देखें यहां पे क्या दो खाते ऐसे कौन से हैं जिनके उपर सीधा प्रभाव पड़ रहा है तो पहला तो है 5000 रूपय का माल खरीदा ठीक है ना और रोहित से खरीदा समसे कोई मतलब नहीं क्यों अपया प्रचेज अकाउंन कों से खाता और च रूप को हो जाएगा कि आप इसे यह मत समझे कि आपके लिए करना compulsory होगा question में यह आपकी एक rough book है आपके सीखने के लिए हमने इसको बताया है आने वाले समय में आप इन सारे कामों को अपने मन में करने लगेंगे जैसे जैसे आप general entries करते जाएंगे आपके पास इतना experience होने लगेगा कि यह सारी चीजें जो मैं आपको लिख के समझा रहा हूं यह चीजें आपके दिमाग में आटोमेटिक होने लेगेंगी लेकिन स्टार्टिंग में जब तक आपको general entry करने में एक्सपर्ट नहीं हो जाते हैं तब तक आपने रख बुक में इस तरह के अबर्क करके इन चीजों को समझने का प्रयास करेंगे तो इस दूसरे वाले ट्रांजेक्शन में दो खाते प्र ड्रीयल अकाउंट्स होता है वेरी गुड़ अपके पास दोनों एकाउंट्स मिल गए ठीक है अब इसका मतलब यह नहीं है कि दोनों खाते डेविट हो जाएंगे या दोनो खाते करेडिट हो जाएंगे आप देखें इसमें रियल एकाउंट का फार्मूला लगा कर देखे रियल अकाउंट का फार्मूला बोलता है ब्योषाए में आने वाले को रिड़ी अब व्योषाए से बाहर जाने वाले को धड़ी करते हैं तो जब हम नकद माल खरीदेंगे तो हमारे पास माल तो आता है लेकिन कैश हमारे पास से जाता है तो माल आ रहा है किस के थूँआ रहा है पर्चेज के थूँआ रहा है इसका मतलब हमारा पर्चेज एकाउंट जिसमें माल आता है तो पर्चेज एकाउंट क्या करेंगे डैविट करेंगे और दूसरा इसके बदले कैश हमारे पास से जा रही है और हमारा सुत्र बोलता है कि बहुताय से बाहर जाने वाले को क्रडिट करते हैं तिस तरह से हमारा क्या जाएगा कर्डिट हो जाएगा अब आप देखिये यहां से आपको पता लग गया कि एक आप पर डेविट हो रहा है और दूसरा आपका क्रडिट हो पहले कौन लिखना है पहले बता है आपको पहले डेविट वाला लिखना है तुछ यहां पर लिखेंगे पर चीज़ अकाउंट डेविट टू कैश अकाउंट यह चीज़ें आप ध्यां रखेंगे क्यों ऐसी हो रही है क्योंकि इनके बारें पीशे बता जा चुका है उसके बाद नरेशन लिखते रहें हम बीइंग गुड्स अच्छा होता है लेकिन गुड्स मीज माल होता है बीइंग गुड्स परचेज़्ड फार कैश रूपीज फाइप थाउजंड पांच वजार रू इसका एमांट है 5000 तो डेविट में 5000 और क्रेड़िट में 5000 इसी को कहते हैं डॉहरा लेखा प्रडाली जितने फीवहार हो रहा है कि सब का दोरा लेखा हो रहा है दो धो खाते प्रभावित हो रहे हैं दो जगळा प्रविष्टियां हो रहे हैं जैसे आँए अपना खरीदा तो इस तरह से जनवरी टू का ट्रांजिक्शन जनल लिटरी के रूप में आपके समने आ चुका है नेक्स डेट है आपकी जनवरी त्री यहां पर लिखेंगे डेट वाले में जनवरी त्री यहां में देखिए आप लिखा है 10,000 रूपय का माझ सीता से खरीदा 2 खाते प्रभवित हो रहें सीता सीता एक खरीदा आपने क्या Tan kiya, परचेज किया फे क कता लुगया और दूसरा सीता से खरीदा में यहां पर or March खरीदा होगा जरूर क्योंकि नकद वेवहार होगा तो नकद शब्द या पो लिखा रहे गाएगा या जिस से व्यक्ति से हम नहीं खरीद उसका नाम नहीं लिख रहेगा यह आपकी सबसे बड़ी पहचान अपने दिमाग में रखिए जब भी वियोहार नख़ा नगाँ होगा जब लेंदेन नख़ा तो उसमें या तो नकद शब्द लिकारेगा जैसा कि ऊपर लिखा था नकर करीद है और अग Western शब्द सिता से खरीदा है तो हमारा जो दूसरा पक्ष हो जाएगा क्यों हो जाएगा सीटा ठीक है सीटा करके लगाएंगे अकाउंट लगाने के लिए लिए च्वल्चर करना पड़ता है तो यहां पर पहसानता ही काउंसा खाता है तो पर देख लेए पर आपका होता है आपका सीटा सीटा एक नेचूरल संब है एक प्राकृति की व्यक्ति है इसका मतभशति हो जाएगा परसनल अकाउंट हो जाएगा अगें दोनों में सूत्र लगा के देख लेते हैं हमारे जो तीनों त्रम करते नहीं करते हैं तो बोलता है वेहसाय में आने वाले बुर्णी अगया हुशाय से बाहर जाने सिता आपका personal account है personal account का जो formula होता है वो होता है पाने वाले कुरणी और देने वाले को धनी करते हैं यहाँ पे अगर हम माल खरीदते हैं सिता से तो CDC बात है कि सिता यहाँ पे देने वाली हैं सिता माल को देने वाली हैं और सूत्र बोलता है देने वाले को हम धनी करते हैं इसलि डेवेड खर्चेज़ अगाउंट डेवेड तू सीता बीइंग नरेशान आप लिखेंगे यहाँ पे बीइंग गुड्स पर्चेज़ड फ्रॉम सीता सीता से माल खरीदा रूपीज वैलू रूपीज लिख देंगे ज्यादा अच्छा होगा वैलू रूपीज कितने का माल खरीदा दस हजार रूपए का इसमाल रेकट क्लोज अब यहां पर डेविट वाई लाइन के सीध में डेविट में आप लिखेंगे 10,000 क्रेडिट वाले कॉलम में आप लिखेंगे 10,000 इस तरह जन्वरी ती जनरंटरी नेक्स डेट है आपकी जन्वरी देखते हैं जन्वरी फोर को क्या हुआ है 15,000 रुपए का माल नकद बेचा देखिए नकद बेचा यहां पर शब्द आगया कैश कैस सेल्स किया तो यहां पर देखें आप दो खाते प्रभावित हो रहा है आपने क्या किया है आपने सेल किया है तो यह पहला खाता मारा हो प्रभावित होने वाला है वह जाएगा सेल्स अकाउंट और दूसरा खाता क्या है जब आप माल वेचोगे तो सीधे सीधे आपको पास क्या आती है कैश इसका मतलब दूसरा खाता आपको हो जाएगा कैश अकाउंट ठीक है अब देख लेते हैं यह किस खाते से संबंदित है आप सेल्स में माल आता है जाता है तो सेल्स हमारा रियल एकाउंट क्योंकि माल माल को छूँ सकते हैं तो होता है किसी तो है दोनुसाइब होती है तो इसमें पर फॉर्मूला काम करेगा वह बोलता है विवसाहिए में आने वाले गुलडी और सबस्क्राइब करते हैं तो सीधी बाता है वे चैस नकत आती है और वाल पास से जाता है तो चुक्कि कैश आ रही है इसलिए आने वाले वो डेविट और सेल्स में माल जा रहा है इसलिए सेल्स को क्रडिट करते हैं इस तरह से आपके जनरल इंट्री वह जाए कि मैंने वजा डेविट वाला पहले लिखा जाएगा तो कैश आपके पास आ रही है इस इसलिए करेंगे आप कैश अकाउंट डेविट तू सेल्स अकाउंट नरेशन लिखेंगे बीन गोर्ट सूर्ड फॉर कैश रूपीज इसने का बिछा गया है पंद्रह हजा रूपए रूपीज फिक्टी थाउजन इस तरह से आपको नरेशन हो जाएगा डेविट वाली क्रेडिट वाले कॉलम में 15,000 हम मेंशन करेंगे इस तरह से जनवरी फॉर की हो गई है जनवरी फाइफ बीस हजार उपय का माल अनिल को बेचा देखिए यहां पे एक शब्द आ गया अनिल को आपने बेचा ठीक है अब देखिए यहां पे ना तो नकद लिखा है ना यह उ उद्हार क्योंकि हम उद्हार बेच रहे होंगे तभी हमारी चर्चा अनिल के बारे में की गई है तो यहां पर भी प्रभावित होने वाले दो खाते बजाएंगे एक तो आपने बेचा है तो एक खाता आपका मजाएगा सेल्स एकाउंट और दूसरा आपने किसको बेचा ह अपने अनिल को बेचा है तो दूसरा खाता हो जाएगा अब आप अकाउंट पहचानने में थोड़े से एक्सपर्ड हो चुके होंगे हमें उम्मीद हो रही है सेल्स में माल जाता है यह रियल अकाउंट होगा ठीक है क्योंकि माल का शेप होता है अनिल एक प्रक्रिक व्यक ओने जिए और जब यह सेल्स्ट करते हैं सेल सेमाल हमारे पास जाता है इसलिए क्या करेंंगे क्रेडिट करेंगे जांवाले को करते हैं और जब हम माल बेचते हैं तो यहां बेचने के कारण अनिल माल को पाने वाले हुए और यह परसनल एकारण बोलता है पाने वाले गुरणी और देने वाले को धनी करते हैं तो जब माल बेचा जा रहा है तो अनिल माल को पाने वाले हुए और सूत्र के गार्डिंग पाने वाले को डेव तू सेल्स अकाउंट नरे से लिखते हैं बीन गोट्स सोल्ड टू अनिल वैल्यू रूपीज कि यहां पे अब देखते हैं है कि हमारा पेज क्या हो रहा हैं यहां भर गया हाँ यहां एमंट कर देते हैं 20,000 डेविट में और 20,000 क्रैडिट वाइन में ठीक है अब यहां पे देखिए हमारा एक पेज भर गया suppose that आप कभी page भर गया नहीं भरा होगा तो 2-4 entry के बाद भर जाएगा ठीक है page भर गया तो अब हमें इस transaction को अगले page पे ले जाना पड़ेगा ऐसी इस खीत में देखिए यहां पे हम लिखते हैं total क्या लिखते हैं total cf means carried forward ठीक है total cf कभी कभी आपे balance भी लिखते हैं लेकिन balance journal के हमेरा यह मानना है जब आप जर्नल कर रहे हो तो वहां पर balance नहीं आता वालकि total आता है बैलेंस आता है जब हम लेजर बनाते हैं तो balance cf और balance bf लिखते हैं तो भी आप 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 इस टूडेंट है इस लिए मानना हो सकता है लेकिन अगर आप लीगल में करना चाहते हैं ज्यादा अच्छे तरीके करना चाहते हैं टोटल टोटल सी अफ और जब लास्ट पेस्पी होते हैं तो यहां पर इसको जोड़ लेते हैं जोड़ने पर एमाउंट आएगा देखते हैं यह 30 जब भी आप लिखेगा इक नीचे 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 सब्सक्राइब तो आपके जोड़ में अक्सर गरवड़ी होती है तो इस चीट का विशेज दिहान रखेंगे आज ए स्टूडेंट आप लोग क्यों कि यह लोग यह गलतिया आप लोग बहुत करते हैं तो यहां पर इसको जोड़ करेंगे तो डेविट बेट वे थी जिरो यह आ गए फिर यह हजार प्याते हैं तो जोड़ बरावर होना चाहिए अगर दोनों साइट के जोड़ हम गलत हो गया जरूर ठीक है तो इसे आप लोग अपनी कापी में नोट कर लें यह आपकी पांच पॉइंट की जैनल इंट्री है आगे की हम फिर देखते हैं आपके साथ और अब हम इसे मिटा दे रहे हैं इसे आप लोग नोट कर लें या इसका स्क्रीन साट ले लें ठीक नेक्स्ट अगली डेट जो बजाएगी उस पर हम काम करते हैं अगे की डेट आपकी है आपने पाइट तक जनल इंट्री कर ली है और शिक्स नंबर की जनल इंट्री अब हम आप लोग करेंगे उसके लिए फुर्ण सा स्पेस बनाना पड़ेगा तो टोटल आप लोग याद रखेंगे एक लाख 30,000 आपके पास टोटल आया था फर्स्ट पेस का अब हम पहुंच गए आपके सामने सेकेंड पेज़ पर सेकेंड पेज़ पर पहुंचते हैं तो वहां पर सबसे मीस ब्रॉट फारवर्ड और टोटल कितना हो था वन लैक थरड़ी थाउजन अब इसको उपर लेखने से सबसे बड़ा फाइदा क्या होगा कि अब हमें जो टोटल केल्कुलेट करना होगा उस टोटल में यह फस्ट पेस का वे टोटल सेकेंड पेस में आ गया और जब इसक जनवरी 6 में क्या हो रखा है दो हजार रुपय का माल सीता को लोटाया आपने सीता से दस हजार रुपय का माल खरी रहा था उपर और अब आप सीता को कि यहां पर जो प्रभावित होने वाले का पूदल होंगे उसको तो आप इसपेस नहीं किया गया चली पर भना लेंगे आप की थोड़ा सा रफ में थीक रहेगा तो तो यहां पर प्रभावित होने सीटा को चूंकि लोटाया है और कौन से माल लटाया है जो ने खरीदा था मीज खरीदा को माल वापस कर रहे हैं तो दूसरा खाता आपको हो जाएगा पर्चेज इसलिए सीटा हो गए हमारा पर्सनल अकाउंट और यह पर्चेयर में माल जा रहा है इस लिए हमारा क्या हो जागा रियल अकाउंट हो जाएगा अब इसमें सूत्र लगा देंगे सीता एक व्यक्ति है और इसमें व्यक्तिकत खाते का नियम लगेगा पाने वाले को रड़ी तथा देने वाले को धनी करते हैं तो आप जखिए सीता माल को पा रहे हैं जब हम सीता को माल लोटा रहे हैं तो जाएक से वादा सीता माल को पाने वाली हुई ऐसी इस्तितर सीता मा ससल आपता है लेकिन पर चाल चाह है और सुत्र लगता है रिएल एकौंट का रिएल अपर यहां पर जाने वाले को धनी कि रहे हैं और यह जा क्लिक क्या करते हैं और इसकी ज़र्नल एंट्री हो जाएगी सबसे पर एविड वाला लेखते हैं कि होँजय создus डेविट किसे तू परचेज रिटर्न अकाउंट नहीं से लिखेंगे बीन गुर्ट्स रिटर्न टू सीथा गुर्ट्स रिटर्न टू सीथा रूपीज 2,000 ठीक है यहां पर 2,000 और इसको मेंशन कर देंगे इसी जो एमांट का आप शेस लाए हैं उसी के जस्ट नीचे आप इसको मेंशन कर देंगे जोड़ने में आपके लिए आसानी हो जाएगी इस तरह से जनवरी 6 की इंट्री हो च कर दिया था देकिए यहां में 20,000 रुपय का माल अपने को बेचा था और अनिल ने क्या किया 30000 का माल वापस कर दिया इसी इस तीत में जो दो पक्षप्रभावित होंगे उसमें पहला जो पक्षप्रभावित होगा वह जाएगा अनिल ठीक है और दूसरा अनिल को आपने म माल था और अनिल लोट है मीन आकने को सेलस किया था और सेलस के बाद माल वापस में सेलस हो रहा है रहा है वह गया Пока कुछ हर और आप देखें तो एक परस्टनल ऊता है और माल होता है इसलिए हमारा अर ऑर आप दोने आपने वाला देते हैं अल्हकुत अब आरे तो और एक पर्सटनल इंगे पाने वाले और देने वाले को दैनी करते हैं तो यहां कि यहां पर के देने वाले हुम अभी करते हैं इसलिए हमारा क्रेड़ी हो जाएगा और ये रिए अपर में गोड़ी आने वाले को धनी करते हैं से स्रिटर नमे माल आपके व्युक्र देने वाले है करते हैं तो इस तरह से हमारी इंट्री हो जाएगी सेल्स रिटर्ण अकाउंट डेविट तू अनिल तू अनिल बीन गुड्स रिटर्न रूम अनिल रूपीज थ्री थाउजंड तीन अजार रूपए का माल अनिल के धौरा वापस किया गया यहां पे थ्री थाउजंड डेविट और क्रेडिट में इसके अमाउंट को अमेंशन कर देंगे ठीक है नेक्स डीट आपकी होती है जनवरी एट जनवरी एट को देखते हैं राम से दस हजार उपए का फरनीचर खरीदा जखने यहां पर राम देखने कि बात यह कि फरनीचर हमारा माल नहीं है अगर कोई व्यक्ति फरनीचर का व्योसाय कर रहा है किस उसके ह लिए माल हो सकता है यह लगिन हाँ पर सब्सक्राइब कर नहीं है कि कि सबस्तु कर एक स्वर विक्रे किया है तो आई माल ты पर निचर करेद रहे हैं तो यहां पर दो प्राइब हो जाएगे यह तो प्रबाविद हो जाये रहे हैं तो हमारे पास एक है रहाम और दूसरा वह जाएगा अधर फर्णीचर है ठीक है राम हो जागा पर्सनल एकाउंट क्योंकि एक नेचुरल परसनल है तो राम आपके हो जाएंगे पर्सनल अकाउंट और फर्णीचर आपका होता है यहां पे राम दस हजार रुपएर का जब फर्णीचर हमने खरीदा है और राम कई हो जाएंगे तो ऑन से हैं खरीदा हमने खरीदा उ benim पर्णीचर यहां कुलता है यहां और सुत्र मुलधा और सुत्र होता है जाने वासे हैं महार जाने वाँएर कृडिट करते हैं तो तुश्य कहने करने अचुक्छर को है तक है तो गो्साथ में आन्य वाले को डैविट करते हैं एसके फूर्व आपको फशो जाङगा देहले हो जाएगा और इसके नीट्र को फर्नीचर को एक आकांट ययँपित टू राम चरह है तक एफ टो कि फ्राम कि राम कि रूपीज कितने का फर्रिच्छा क्वेदारों ने 10,000 का ठीक है 10,000 डेविट वाले लाइन में कि राइन की सीद में डेविट वाले कॉलम में 10,000 और क्रेटी वाले कॉलम में 10,000 कर देते हैं इस तरह से जन्वरी इंट्री आपके हो चुकी है अब हम इंट्री करेंगे जन्वरी नाइन का जन्वरी नाइन में पांच हजार रुपए की मशीन खरीदी देखिए यहां पर हमने किससे खरीदी है इसके बारे में भी नहीं दिया है और नकद खरीदी इसके बारे में भी नहीं दिया है तो अगर हमने 5 रुपए मशीन खरीदी है तो यहां पर असपस्ट हो रहा है कि हमने नकद ही खरीदी होगी क्योंकि अगर हमने उधार खरीदा होता तो हम जिस व ब्रक्ति का नाम जरूर दिया गया होता या उधार शब्द इस तरह से कुछ लिखने के लिए नकद शब्द लिखता जरूर ठीक है तो यहां पर पांच रुपर मशीन खरीदी है तो यहां पर जो प्रभावित होने वाले खाते हो जाएंगे उसमें एक तो हो जाएगा आपक playing machine को उइंग्लिस के लिखते हैं machinery machinery और दूसरा कैसे और दो और जा रही है तो मशीनरी आ रही है इसके करेंगे और कैस्ट करेंगे और इसके वारी हो जाएगी मशीनरी अकाउंट डेवीट मशीनरी अकाउंट डेवीट तू इसके पदे कैस जा रही है तू कैस अकाउंट नरे सा लिखेंगे आप बीइंग मशीनरी परचेज़ड परचेश रुपीज फाइट थाउज़न इसको हम इसके एमांट को मेंशन कर देंगे फाइट थाउज़न डेविट में और फाइट थाउज़न क्राडिट में ठीक है और आपकी लास्ट इंट्री है जैनवरी टैन संजे ने तीन हजार रूपय का फरनीचर वेचा जगवाई संजे ने फरनीचर लगाया भी था केपटरय ग्रूप में लगाया था संज़न फरनीचर खरीदा भी गिए हैं अब कोई फरनीचर खराब हो गया या और कोई बात हो गी जिसके कारण संजे ने तीन हजार रूपय का फरनीचर बेच दिया लेकिन यहां पर खरीदा होने के कारण हमने परचेज नहीं यूज किया वैसे फरनीचर बेच रहे थे यहां पर सेल्स अकाउंट हम यूज नहीं करेंगे क्यों क्योंकि यह तीनों फरनीचर हो मशीन फरनीचर हो यह तीनों हमारा माल नहीं है हम परचेज और सेल्स दोनों को केवल माल खरीदने में हम परचेज और सेल्स लिखते हैं ठीक है जब भी हम कोई संपत्य खरीचते हैं या कोई संपत्य बेचते हैं तो हम परचेज और सेल इस अकाउंट हमारे प्रभावित नहीं होंगे यह जानने की बहुत ज़रूई बहुत इंपोर्टन बात है ठीक है तो जहां पर देख लेते हैं दो खादे प्रभावित क्या होंगे संजय ने बेचा है तो क्या आप आपको होता है और दोनों ही आपके रिएल एकॉंट है फारमुला काम करेगा विवसा आने वाले सब्सक्राइब अब दो स्ब्रस आप आ रहा है जा रहा है इसका निए सब्सक्राइब रहा है तो यहां पर आपके जो जनुर्य हो जाएगी चैस अकाउंट डेविट टू फर नीचर अकाउंट नरिशन आप लिखेंगे बींग फरनीचर सोल्ड फॉर कैश रूपीज थी थाउजन को हम एमांट के कॉलम में भी मेंशन करेंगे डेविट और क्रेडिट दोनों में इस तरह से आप देखें तो ये आपका किलियर हुआ और यहां पर हम लिखते हैं यह आपका कंप्लिट हुआ और इसका फिर हम टोटल करेंगे और टोटरल में हमको लेड। लाइन डबल खीच देनी होगी और यहां पर लिखना पड़ेगा हमें ग्रेंड टोटल अभी हमने आपसे चर्चा किया था कि जहां पर आपका कुश्चन फाइनल होगा वहां पर टोटल न लिखेंगे अब आप इसको आड़ करके देख लेते हैं कितना हमारा ग्रेंड टोटल होता है तो आप देखें तो इकाई दाही सेगड़ा तीनों पर हमारे इसको भी जोड़के देख लेंगे तो आपका ये भी आएगा एक लाख तिरपनाजार बन लाख फिट्री थाउजंड और इस तरह से डेविट और क्राइड दोनों साइट का योग हमारा बराबर आएगा और इस तरह से इस दस इंट्रीज को दस व्योहारों को हमने जनरल इसी तरह जबनाते हैं और लगवक जितने तरह के ट्रांजेक्शन होते हैं उनको हम अपनी तरफ से इस तरह की एक्जामपल देखे पहले आपको चितने तरह कोते हैं उन साइक कुश्चन को साल्व करा देंगे दो-3 वीडियो लगेंगी उसके बाद फिर आप से हम आपकी एक्सरसाइज के कुश्चन को साल्व कराएंगे तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह सारे ट्रांजेक्शन की जन्रेटरी बनाना समझ में आगया होगा अगर अभी भी आपको कुछ डाउड है इन सारे पॉइंट्स में तो आप वीडियो के कमेंड बाक्स में लिखकर इसको उच सकते हैं जन्रेबाद